सीम योगी ने आज 11 लाख ग्रामणो कून के आवास का मालकाना हक दिलाने माले घरोनी प्रमारपत्र सौब दिये हैं इस दौरान सीम योगी ने कहा कि अब गड़बड करके या एक ही जमीन कई लोगों को बेचने वालों की खेर नहीं है जमीन के दस्तवेज होने से अब एक बैंक लोन भी आसानी से मिल सकते है मुगमंद्री योगी ने कहा है कि राजस्व वभाग और स्टांप रेजिस्ट्रेशन वभाग को मिलकर ये देखना चाहिए कि जो शक्स जमीन बेच रहा है वो जमीन उसके नाम पर है भी या नहीं अगर उसके नाम पर जमीन नहीं है तो ऐसे लोगों को ततकाल प्रभाव से पुलिस को सौब देना चाहिए ताकि पुलिस उन्हें उपहार दे सके पर उस निराशित मुजर्ग को जिसका कोई देख भाल करने वाला नहीं है उसे ब्रधावस्ता पेंशन से जोड़ा जा रहा है निराशित महलाओं को निराशित महला पेंशन के साथ जोड़ा जा रहा है दिब्यांग जन पेंशन धारी को दिब्यांग जन पेंशन की सुख्धा अप्लब्द करवाई जा रही है कुछ लोग से पीडित लोगों को कुष्टर कुष्टावस्ता पेंशन भी अप्लब्द करवाया जा रहा है 2017 के पहले जो पेंशन की रासी मात्र 300 रुपिय थी आज गाओं में कोई ब्यक्ती अभाव की जिन्दगी नहीं जी सकता हर ब्यक्ती के लिए राशन काड़ है करोना काल खंडे में फिरी में राशन की विवस्ता हुई पुरे प्रदेश के अंदर एक अभ्यान चला करके हर गरीब परिवार के पास रसोई गैस का सिलिंडर होना चाहिए बिद्दुद का कनेक्षन होना चाहिए अब तो हम हर घर नल की योचना के साथ भी पुरे प्रदेश के अंदर कारे कर रहे हैं हर घर तक सुथ पेजल की उप्लगता करवाने का काम भी होड़ा जिन लोगों की कोई आवास नहीं थी, कोई वाइस नहीं थी मुसहर जाती के लोग थे, थारू जाती थे, चेरो, कोल, बंटांगया, सहरिया इन सभी जातियों को जिनके पास कोई जमीन का ठुकड़ा नहीं था सरकार ने इनको एक अभिहान चला करके जमीन उप्लगत करवाने का काम भी किया बड़े पैमाने पर किया, मतान उपलद करवाए जो राश्पिता महत्मा गांदी ने सतना देखा था, ग्राम सुराज का और प्रभानमंत्री मोदी जी ने आत्म निर्फर भारत का आत्म निर्फर की आधार को दिकाई गाउं पंचैत को बनाने की दिसा में इसकी बड़ी फोनिका होगी जब ये जमीन के ग्रामेड आवास्य अविलेग आपको प्राप्त होंगे किसी प्रेक्ति को कोई ब्योसाई करना हो तो उस अविलेग के मात्यम से आप जाकर के बैंक से लोन नेने की छमता अपने अंदर प्राप्त कर पाएंगे